Hello everyone, welcome to Gyanalay. तो आइए आज हम बात करते हैं कुछ बहुत फेवरेबल जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में जो कि EMRS, NVS, KVS इन जगहों को छोड़कर भी निकल रही है, पर लोग उसे नज़रअंदाज कर दे रहे हैं, लोग उसे let go कर रहे हैं क्योंकि वो सेंट्रल लेवल पे नहीं है या क्योंकि वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस पे निकल रहे हैं। देखिए, बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनके लिए शायद सेंट्रल लेवल पे ही जॉब करना मैटर करता होगा, बट बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जो कि किसी ना किसी फाइनेंशियल क्राइसिस में होंगे, किसी ना किसी अभाव में होंगे और उनके ऊपर कुछ ना कुछ ऐसा बर्डन होगा जिसके कारण कि उनको जॉब की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होगी। कुछ लोग इंडिपेंडेंस भी चाह रहे होंगे, कुछ लोगों को चाहिए होगा कि नहीं हमें जॉब करना है और हमें जो कि है अच्छी नौकरी से मतलब है, फिर चाहे वो नौकरी गवर्नमेंट में मिल जाए या प्राइवेट में मिल जाए, हमें इससे कोई परेशानी नहीं है। या फिर चाहे वो नौकरी जब हम सेंट्रल के लिए एक अपने होम स्टेट को छोड़ के कहीं दूसरे जगह जा सकते हैं सेंट्रल लेवल पे जॉब करने के लिए, जहाँ पे भी हमें पोस्टिंग मिल जाए तो हम प्राइवेट के लिए भी जा सकते हैं, बस हमें अच्छी नौकरी मिलनी चाहिए। ये मैंने न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल देखा तो मुझे लगा कि मुझे ये आप लोगों से शेयर करना चाहिए, मुझे इस पे वीडियो बनाना चाहिए, क्योंकि इसमें ना सिर्फ teaching but then non teaching वाले स्टाफ को भी जो कि है यहाँ पे अवसर दिया जा रहा है, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी दी जा रही है। और देखिए, भले प्राइवेट है लेकिन इसका भी नाम काफ़ी ज़्यादा है। तो आइए आज अपने इस वीडियो में हम बात करते हैं उन लोगों के लिए, ये वीडियो स्पेसिफिकली और स्पेशली उन लोगों के लिए है जिन लोगों को कहीं ना कहीं नौकरी की आवश्यकता है, जिन लोगों को कहीं ना कहीं अपनी आइडेंटिटी बनानी है, जिन लोगों को कहीं ना कहीं अच्छी नौकरी करने से मतलब है, फिर चाहे वो सेंट्रल हो या प्राइवेट हो। तो बात करते हैं आइए डीपीएस के बारे में। देखिए, मैं यही क्लियर कर दे रही हूँ कि मैं डीपीएस भागलपुर की बात कर रही हूँ। भागलपुर बिहार में है, है ना। तो मैं डीपीएस भागलपुर में जो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी निकली है टीचिंग वालों के लिए भी, नॉन टीचिंग वालों के लिए भी, उनकी बात कर रही हूँ, उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो आइए डिस्कस करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या एक्सपीरियंस चाहिए, कब तक जो की है एप्लीकेशन के लास्ट डेट है, है ना, ये सब कुछ हम डिस्कस करते हैं इस वीडियो में डिटेल में। तो उम्मीद करूंगी आप सब मेरे साथ अंत तक जुड़े रहेंगे। देखिए, डीपीएस भागलपुर, ये दीक्षापुरम में, भागलपुर में एक प्लेस है दीक्षापुरम, वहाँ पे डीपीएस है, है ना। तो वहाँ दिल्ली पब्लिक स्कूल के तरफ से जो की है वैकेंसी निकाली गई है। अब देखिए, सबसे पहले तो मैं यही क्लैरिफाई कर दूं कि दिल्ली पब्लिक स्कूल है तो जो ये पे करेंगे वो काफ़ी अच्छा होगा, वो काफ़ी अच्छी सैलरी जो अमाउंट पे करेंगे लमसम, वो काफ़ी अच्छा अमाउंट पे करेंगे। भले प्राइवेट है लेकिन इसका भी अपना एक ब्रांड नेम है और आपको यहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी चाहिए। देखिए, आपको एटलीस्ट अपने रेज्यूमेज तो भेजने ही चाहिए, क्योंकि जब तक EMRS में या जब तक NVS में, KVS में कहीं और वैकेंसी नहीं निकल रही है, आपके पास एक, आप कह सकते हो, सब्सिडियरी या एक आप कह सकते हो सब्स्टिट्यूट या ऑल्टरनेटिव, जो भी आप करेक्ट वर्ड यूज कर लो इसके लिए, आपके पास एक हाथ में अच्छी नौकरी होगी, है ना। तो डीपीएस में भी it has a brand name DPS। सबसे पहले तो दो प्राइवेट, बट then जो अमाउंट ये पे करता है in the form of salary that is also आप कह सकते हो प्रिटी क्लासी एंड आपको जो कि ये अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी चाहिए। इन्होंने भी देखिए टीचिंग नॉन टीचिंग दोनों ही को जो कि है चांस दिया है यहाँ पे। तो आइए डिस्कस करते हैं कि किन किन पोस्ट के लिए जो कि है डीपीएस भागलपुर, जो कि दीक्षापुरम में है, भागलपुर में, भागलपुर एक प्लेस है आपका बिहार में, वहां से जो कि है ये वैकेंसी निकल कर आई है और टाइम्स ऑफ इंडिया में जो कि है इसके बारे में मेंशन किया गया था, इस पे आर्टिकल था। मैंने आप अब जो कि है आपको इसका हमारे कमेंट सेक्शन में भी आप इसका आप चाहो तो आप कमेंट सेक्शन से जो कि है जो भी इंफॉर्मेशन है वो ले सकते हो। आप जो कि है ऑफिशियल वेबसाइट भी डीपीएस भागलपुर की विजिट कर सकते हो, है ना। तो आइए एक एक करके सारे पोस्ट के बारे में सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए वाइस प्रिंसिपल से मैं शुरू करूंगी। वाइस प्रिंसिपल के लिए भी वैकेंसी निकली है, जिनके पास भी एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस है 15 साल का, जो कि एंथुजियास्टिक है एंड जिनको कि ये बिलीफ है खुद पे कि वो जो कि है एक स्कूल को चला लेंगे, एक स्कूल को रन कर लेंगे, उनके लिए भी अपॉर्चुनिटी है। 15 साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप वाइस प्रिंसिपल की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। 15 साल का एडमिनिस्ट्रेटिव या मैनेजमेंट रिलेटेड एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो आप जो कि यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। देखिए पीजीटी वालों के लिए भी सारे ही पोस्ट के लिए देखिए ऑलमोस्ट आप इंग्लिश है, हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, ज्योग्राफी है, अकाउंटेंसी है, बायो है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, इको है, इन सारे ही पोस्ट के लिए जो कि है वैकेंसी निकाली गई है। अब देखिए पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की मैं बात कर रही हूँ तो आपके पास जो कि है यहाँ पे पीजी होना ही होना चाहिए और आपके पास जो कि है जो पीजी हो वो जो कि है आपने मतलब थ्रू आउट जो कि है फर्स्ट क्लास में अपनी डिग्री अटेन कर रखी हो पीजी की, ये क्वालिफिकेशन वहाँ पे मस्ट हो जाती है पीजी के लिए, है ना। लेकिन सारे ही सब्जेक्ट्स के लिए है तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जो भी नौकरी की तलाश में है, जो भी अच्छी नौकरी ढूंढ रहे हैं, देखिए आपको ये अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी चाहिए। आपके पास देखिए एक और ऑप्शन होगा, फिर आप उसमें से सिलेक्ट कर पाओगे। अगर आपको यहाँ भी जॉब मिल जाता है, आप कहीं और भी अप्लाई करो, कहीं और वैकेंसी निकलती है तो आपको अप्लाई जरूर करना चाहिए ताकि आपके पास ऑप्शंस खुले रहे ढेर सारे, ताकि उसके बाद आप सिलेक्टिव हो सको कि आपको कहाँ जाना है, सब कुछ देखते हुए आप डिसाइड कर सको कि आपको कौन से जॉब के लिए ऑप्ट करना है। तो देखिए जैसा मैंने बताया वाइस प्रिंसिपल के लिए वैकेंसी है दीक्षापुरम भागलपुर में, डीपीएस जो स्कूल है वहां पे पीजीटी के लिए है, टीजीटी वालों के लिए है। टीजीटी के लिए आपको ग्रेजुएशन मस्ट हो जाता है। देखिए क्योंकि ये प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है और सेंट्रल लेवल पे नहीं है तो यहाँ पे टेट और सीटेट की जरूरत नहीं होगी, लेकिन हाँ आपके पास जो कि है उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, जिसमें कि आपने जो कि फर्स्ट क्लास थ्रू आउट, फर्स्ट क्लास की डिग्री थ्रू आउट ले रखी हो। टीजीटी वालों के लिए, ट्रेन ग्रेजुएट टीचर की मैं बात कर रही हूँ। यहाँ पे भी देखिए म्यूजिक के लिए भी है, Hindi, English, maths, history, geography, Sanskrit, इन सब के लिए जो की है वैकेंसी है, इन सारे सब्जेक्ट्स के लिए वैकेंसी है। कमेंट सेक्शन में जो की है मैं इसका जो की है जो ये फॉर्मेट है वो जो कि आपको भेज दूंगी, किन किन सब्जेक्ट्स का है वो जो की है, इसका आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो हमारे कमेंट से भी मिल जाएगा, है ना। आप एक बार वेबसाइट भी ऑफिशियल विजिट कर सकते हो डीपीएस भागलपुर की। साथ ही साथ देखिए prt वालों के लिए भी वैकेंसी है, इंग्लिश, मैथ्स, यहाँ पे देखिए prt है, लेकिन डीपीएस जैसा स्कूल है तो यहाँ पे भी ग्रेजुएशन prt में भी ढूंढेगा ही ढूंढेगा, है ना। ईवीएस है, ईवीएस यानी एनवायरमेंटल साइंस हो जाता है, उसके लिए भी वैकेंसी है। कंप्यूटर साइंस है, काउंसलर तक के लिए वैकेंसी है। देखिए आर्ट टीचर के लिए भी वैकेंसी है, जिनके पास बैचलर्स की डिग्री। अब देखिए आर्ट टीचर को भी बैचलर की डिग्री मांग रहा है, तो यहाँ पे ग्रेजुएशन prt वालों के लिए भी मांगेगा ही मांगेगा, है ना। वैसे ही देखिए अकाउंटेंट की डिग्री है, यहाँ पे अकाउंटेंट के लिए भी जो किया आपके पास बैचलर्स की डिग्री होनी चाहिए कॉमर्स में, और साथ ही साथ 5 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो यही मैं आपको बता रही थी कि देखिए कहीं कहीं जैसे वाइस प्रिंसिपल के लिए आपको एक्सपीरियंस चाहिए, लेकिन पीजीटी, टीजीटी, prt इन सब में जो कि है आपके पास फर्स्ट क्लास की डिग्री होनी चाहिए थ्रू आउट। किसी में अब टीजीटी है, prt है, उनके लिए ग्रेजुएशन तक की डिग्री हो और पीजी आपने कर रखा हो पीजीटी वालों के लिए, है ना। तो यहाँ पे लेकिन एक्सपीरियंस नहीं ढूंढ रहा। वैसे ही जो कि अब देखिए आर्ट टीचर के लिए यहाँ पे आपके पास है कि भाई बैचलर्स की डिग्री हो, लेकिन अकाउंटेंट के लिए है बैचलर्स की डिग्री हो आपके पास आर्ट टीचर के लिए फाइन आर्ट्स में और अकाउंटेंट के लिए कॉमर्स में, लेकिन यहाँ पे अकाउंटेंट के लिए 5 साल का आपके पास जो कि अकाउंटिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। वहीं देखिए मार्केटिंग के लिए भी कह रहा है, मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के लिए भी जिन्होंने एमबीए की डिग्री ले रखी है, तो एमबीए की डिग्री ले रखी है अच्छी बात है, लेकिन क्योंकि आप मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव बनोगे तो आपके पास 5 साल का अगर एक्सपीरियंस होगा तो वो डिजायरेबल हो जाएगा। देखिए फूड इंचार्ज के लिए भी वैकेंसी है, यहाँ पे आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए होटल मैनेजमेंट में। हॉस्टल वार्डन के लिए भी देखिए यहाँ पे एक्सपीरियंस चाहिए, आपके पास हॉस्टल वार्डन बनने के लिए यहाँ पे ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री होनी चाहिए। ग्रेजुएशन भी हो सकते हो आप, पोस्ट ग्रेजुएट भी आपने कर रखा हो तो अच्छी बात है, लेकिन आपके पास 7 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, यानी ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन वो मैटर नहीं कर रहा है हॉस्टल वार्डन के लिए, लेकिन 7 साल का एक्सपीरियंस यहाँ मैटर कर रहा है। वैसे ही कुक के लिए भी जो किया आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए कमर्शियल कुकिंग में, है ना। तो इन सारे ही पोस्ट के लिए देखिए यहाँ पे वैकेंसी है। अगर आप किसी सेंट्रल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में काम करने के लिए या सेंट्रल लेवल पे काम करने के लिए, स्टेट लेवल पे काम करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह अप्लाई कर सकते हैं, तो फिर आप प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन जो कि आपको अच्छा पे करेगी जिसका कि ब्रांड नेम है मार्केट में, आप वहां पे काम करने के लिए क्यों नहीं एक जगह से दूसरे जगह स्विच कर सकते हैं? और रिज्यूमे भेजने में ऐसे जगह पे हर्जी क्या है जहां पे आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी और फिर आप सिलेक्टिव हो सकोगे अगर 2-3 जगह आपका हो जाएगा तो, कि आपको फाइनली जाना कहाँ है आप डिसाइड कर सकोगे। तो मुझे तो लगता है कि आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए, जरूर ट्राई करना चाहिए डीपीएस भागलपुर के लिए, जो कि दीक्षापुरम में सिचुएटेड है। और जैसा मैंने आपको बताया, देखिए वाइस प्रिंसिपल पीजीटी जिसमें कि इतने सारे न्यूमरस सब्जेक्ट्स के लिए है, टीजीटी वालों के लिए है, prt वालों के लिए है, accountant, art teacher, marketing executive, food incharge, cook, इन सब के लिए जो की है वैकेंसीज, आपको जरूर से जरूर अप्लाई करना चाहिए। देखिए secretary to the principal, principal के जो सेक्रेटरीज होते हैं उनके लिए भी पोस्ट है यहाँ पे। वहां पे भी देखिए आप ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट हो सकते हो, लेकिन आपके पास 5 साल का जो कि एक्सपीरियंस होना चाहिए इन सिमिलर कैपेसिटी, यानी आपने at the post of secretary या फिर आप कह सकते हो आपने सेक्रेटरी या सेक्रेटरी लेवल के ही किसी इक्विवेलेंट पोस्ट पे जो कि 5 साल की नौकरी कर रखी है, आपके पास इन सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस होना चाहिए, है ना। तो ये सारी पोस्ट है जिनके लिए वैकेंसी निकली है। देखिए टीचिंग नॉन टीचिंग दोनों ही के लिए वैकेंसीज निकाली गई है, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसका जो आपको इसके लिए अप्लाई करने का जो क्राइटेरिया है, देखिए मैंने बताया आपको कि पीजीटी, टीजीटी, prt जहां पे भी ग्रेजुएशन है, जो स्पेसिफिक पोस्ट है उनके लिए भी मैंने बताया कहाँ ग्रेजुएशन चाहिए, कहाँ पोस्ट ग्रेजुएशन है, कहाँ पे ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन आप कुछ भी हो चलेगा, लेकिन आपके पास स्पेसिफिकली 7 साल या 5 साल की डिग्री मतलब एक्सपीरियंस होना चाहिए, सॉरी। तो ये सब जो कि स्पेसिफाइड है, ये सब आपको कॉमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। साथ ही साथ देखिए मैं एक चीज़ और यहाँ पे बताना चाहूंगी कि ये टाइम्स ऑफ इंडिया में जो कि है आपके 18 सितंबर को निकला था पेपर में, है ना। तो 18 सितंबर से आप जोड़ लीजिए, क्योंकि इन्होंने डाला है कि आपको अपने resumes jobs4you@dpsbhagalpur.com पे भेजना है। मैं फिर से बता दूं, jobs for you 4 in numerics है, jobs 4 that is numerics, jobs4u@dpsbhagalpur.com। ये सब इन्फॉर्मेशन आपको हमारे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, है ना। Within 7 days of publication of the advertisement, तो टाइम्स ऑफ इंडिया में ये निकला था 18 को, तो 18 से 7 दिनों के अंदर अंदर जो कि आपको अपने सीवीज या रेज्यूमेज जो कि भेजने हैं। तो अभी आपके पास न्यूमरस टाइम है, सफिशिएंट टाइम है आपके पास, है ना। आप आराम से अपना सीवी जो कि भेज सकते हो। आपको अपना फोटो जो कि स्कैन करके यहाँ पे लगाना है और पीडीएफ फॉर्मेट में जो कि है आपको बेसिक जो आपने जिस सबसे पहले तो आप देखिए सब्जेक्ट पे आपको मेंशन करना है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, है ना। अगर आप अप्लाई कर रहे हो सपोज अगर आर्ट टीचर के लिए, तो आपको लिखना होगा वहां पे कि application for the post of art teacher, है ना। जो भी आपका लेटेस्ट क्वालिफिकेशन है सबसे पहले आपको वो मेंशन कर देना होगा, से लेके जितनी आपने अभी तक क्वालिफिकेशंस ले रखी है, अगर आपके पास कहीं एक्सपीरियंस है, आपने कहीं और काम कर रखा है, आपको वो मेंशन करना होगा। आपको बढ़िया से अपना रेज्यूमे बनाना है, आपको फोटो अपना स्कैन करके लगाना है, पीडीएफ फॉर्मेट में रेज्यूमे तैयार करके jobs for you 4 यहाँ न्यूमेरिक्स में है, मैं बता दूं, sorry jobs4you@dpsbhagalpur.com पे, जो कि आपको सेंड करना है। और 7 दिन ऑफ पब्लिकेशन के अंदर अंदर, यानी 18 सितंबर से आप 7 दिन जोड़ लीजिए, एक हफ्ते का टाइम है आपके पास, आपको जो कि अपने रिज्यूमेज भेजने हैं। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मुझे लगता है आपको ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। एंड फर्दर इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप हमसे जुड़ सकते हैं, आप हमसे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। आप डीपीएस भागलपुर के ऑफिशियल वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं। देखिए ये भी एक ब्रांड नेम है, प्राइवेट है, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन ज़रूर है, बट then जो अमाउंट ये पे करेगा वो भी काफ़ी अच्छा होगा। तो और अगर आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट आपको स्विच करने में प्रॉब्लम नहीं है, अगर जो कि है आप जॉब के लिए अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढ रहे हो, आप अपॉर्चुनिटी ग्रैब करने का वेट कर रहे थे, तो I think this is your chance. Do grab the opportunity and do not miss out on this, ताकि आगे चल के you can be selective. आप और कुछ गेन करो ना करो, आप यहाँ से एक्सपीरियंस गेन करोगे, आपकी सीवी में वो ऐड होगा, आप अच्छी सैलरी लोगे जब तक आप यहाँ पे रहोगे, है ना। तो आपको ज़रूर से ज़रूर यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए। And thank you for watching the video till the end. Please please stay tuned to Gyanalay and please do like, share and subscribe our channel. Thank you.